नगर में संचालेत अवैद रूप से सेक्डो आवासी विध्याले संचालेत हैं लेकिन साशन और प्रोसाशन के अंदेखी से आज नगर के राठ रूड पर संचालेत एगनेजी हॉस्पिटल में हॉस्टल संचालक की लापरवाही से कक्षा 3 में पढ़ने वाला छातर कपिल प्रजापती उम्र नौ वर्ष पिताराकेश प्रजापती निवासी ग्राम सरसेड की पानी की टंकी में डूबने से मौत हो गई चातर के परिजनों को जानकारी दिये बगैर चातर के इलाज के बहाने बिना बताय ले गए पोस्ट मॉटम के लिए और वही मृतक के परिजनों ने बताया की राठ रोड स्थित हीरो हॉंडा शिव आवासी वध्याले में हमारा बेटा का बिल प्रजापती पढ़ाई करता रात 11 बजे के लगबग हॉस्टल के संचालक ने सूचना दी बच्चे की सबियत खराब हो गई है बच्चे की फिकर को लेकर परिजन रात को ही हर पालपुर आवासी वध्याले पहुंचे पर उन्हें बहान ना तो हॉस्टल संचालक मिला ना उनका बच्चा मिला फून पानी में तंग घर गए है तो जल्मी आजाओ भी हो जल्मी यजा आजऑ हो उन्हें किसे पूम किया थैं तो हम उन्हें बच्चालली बच्ते है ми सब्काइब अब बच्चे की जवाफंड पहीं बच्टरिए हम पर हॉम हेरा चाइश तो हम तब करा थादी कि ज़ए हम हम जिन्दा ने मिलो पर अच्छा अच्छा अपने टीचर से पूछने की कोशिच नी कि क्या हुआ है उसके साथ उसने बताया कि अच्छे तंकी में गया गया और हम तो अधूरत रहे नहीं मिलोगा सबिस्टेशिए अच्छा ज़िवे हैं गी टाशने मिलोगा अच्छा जजब हों गया शर्म्स ना अच्छा नाल अच्छा आखने। पच्ची के दूबनेक से लेके मोत का मामला सामने आये, क्या क्या सा मामला से यह कपिल प्रजापती, सनाप राकेश प्रजापती, नो साल का ललका है, जो सीवा हास्पितल में पढ़ता था, हास्पितल जो है, आवासी है, उसको पानी से दूबने से बता रहे हैं, नित्थ होई है, जिसकी जाच की जा रही है, जैसे इस्तितों के करवाई है,